दोस्तों, अगर आप OLA S1 और OLA S1 Pro दोनों में से कोई एक इलेक्ट्रिक स्कूटर ख़रीदने का मन बना रहे हैं तो आपको कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर ख़रीदना चाहिए वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोनों में कंपैरिजन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और क्या गलती आपको नहीं करनी और कौन सा आपको ख़रीदना है वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ओला इलेक्ट्रिक की तरफ से देश में तीन इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च किए गए और तीनों में से दो इलेक्ट्रिक स्कूटर अभी समय भारत बाज़ार में मौजूद है और इसे सबसे ज़्यादा पसंद भी किया जाता है। और उसकी कीमत की बात करें तो दोनों के बीच खाली दस हज़ार रुपये का अंतर है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ, दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर की तुलना करके आपको बताऊँगा और आपको बताऊँगा कि आप कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीद सकते हो, तो आपका यहाँ पर डाउट क्लियर होने वाला है। तो अगर अपन यहाँ पर कीमत की बात करें तो कीमत में कितना अंतर है, तो सबसे पहले हम दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर की अगर कीमत की बात करें और अगर आप OLA S1 खरीदने की सोच रहे हो तो आपको एक लाख उनतीस हज़ार में देखने को मिल जाएगा। वहीं अपन OLA S1 Pro की बात करें तो आपको एक लाख उनचालीस हज़ार में देखने को मिल जाएगा, यानी कि मात्र दस हज़ार का अंतर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर की कीमत में ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन इसमें रेंज और परफॉर्मेंस में कुछ बदलाव आपको देखने को मिल जाते हैं। तो वहीं अपन बात करें कौन है ज़्यादा फास्ट, तो यहाँ पर OLA S1 Pro थोड़ा फास्ट है। इन दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर में समान मोटर इस्तेमाल किया गया है और इसकी मोटर की 8.5 किलोवाट का मैक्सिमम आउटपुट उत्पन्न करती है। दोनों में ही आपको 58 एन एम का टॉर्क देखने को मिल जाता है। लेकिन बात करें टॉप स्पीड की तो OLA S1 के अंदर आपको 95 के एम पी एच की टॉप स्पीड देखने को मिलती है। वही OLA S1 Pro में आपको 116 के एम पी एच की टॉप स्पीड देखने को मिलती है, यानी कि OLA S1 Pro की स्पीड ज़्यादा है। वही अपन अगर अपन रेंज की बात करें तो दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर के अंदर आपको बैटरी की बात करें तो S1 के अंदर आपको थ्री किलोवाट की बैटरी पैक का इस्तेमाल हुआ है। वही OLA S1 Pro की बात करें तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक आपको फोर किलोवाट की बैटरी देखने को मिलती है, यानी कि बैटरी में भी थोड़ा अंतर है। वही अपन बात करें दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर के अंदर लिथियम आयन बैटरी का यूज़ किया गया है। और अगर अपन बात करें रेंज की तो OLA S1 Pro एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर एक चार्ज के अंदर चलती है। वही OLA S1 Pro की बात करें तो ये 170 किलोमीटर एक चार्ज के अंदर आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पर रेंज और स्पीड का ही अंतर है, बाकी लगभग फीचर सारे सेम है। देखने में आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये OLA S1 है, ये OLA S1 Pro है। अगर दोनों पास खड़े हुए हैं तो आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन सा S1 है और कौन सा S1 Pro है। खाली स्पीड और रेंज से ही आपको पता चल पाएगा कि ये S1 है और ये S1 Pro है। वही अपन मिलते फीचर्स की बात करें तो दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर में लगभग समान फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। OLA S1 की स्पीड कम होने के कारण इसमें तीन राइडिंग मोड्स देखने को मिलते हैं, इको, नॉर्मल और स्पोर्ट। वही अपन बात करें OLA S1 Pro की तो उसमें आपको एक हाइपर मोड भी देखने को मिल जाता है। आपको तीन मोड तो देखने को मिलेंगे, यानी कि इको, नॉर्मल, स्पोर्ट मोड तो देखने को मिलेगा, लेकिन स्पीड ज़्यादा होने के कारण आपको हाइपर मोड भी देखने को मिल जाता है। इन दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर को कंपेयर करने के बाद हम आपको बताएंगे कि दोस्तों अब आपको कौन सा लेना चाहिए। तो आपको S1 Pro लेना चाहिए, दस हज़ार रुपये ज़्यादा लग रहे हैं लेकिन आपको रेंज ज़्यादा मिल जाएगी, टॉप स्पीड ज़्यादा मिल जाएगी, तो और फीचर आपको लगभग सेम मिल रहा है। तो अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो आपको यहाँ पर OLA S1 Pro ले लेना चाहिए, दस हज़ार का अंतर है लेकिन आपको रेंज ज़्यादा मिलेगी, स्पीड ज़्यादा मिल जाएगी। OLA S1 और Ola S1 Pro electric scooter range में टॉप स्पीड के अलावा कुछ भी अंतर आपको देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।